तो ये बेरी की मांग है और ये विकास की मांग है। हरियाणा और हिंदुस्तान की राजनीति आकाओं की राजनीति होती है। हरियाणा की राजनीति के भीष्म पितामह है। बहुत बहुत दर्शन भाई और आपके सभी दर्शकों को, Focus TV देखने वालों को, सभी को हार्दिक पर्व जन्माष्टमी की शुभकामनाएं और आपके चैनल के सभी व्यूअर्स को मेरी राम राम।
रोहित भाई, लगातार कहीं ना कहीं खाप पंचायत इकट्ठी हो रही हैं, चाहे बात करें ब्राह्मण समाज की, कुछ दिन पहले बेरी के अंदर ब्राह्मण समाज ने भी पंचायत करी थी, वहीं दूसरी तरफ उससे पहले अहलावत खाप की पंचायत हुई थी डीगल में, जिसमें आप भी मौजूद थे और पूरा अहलावत खाप आई हुई थी। तो सबसे पहले उसी के बारे में डिस्कस करना चाहेंगे, क्या कहना चाहोगे उस पंचायत के बारे में?
देखिए, ये अहलावत खाप की पंचायत तो नहीं थी, ये हमारे एक मास्टर सरियोम अहलावत जी हैं गांव बराना से, और वो कांग्रेस के वर्कर रहे हैं और 27 साल से वो कांग्रेस के साथ थे। उन्होंने ये पंचायत बुलाई थी और जिसमें ये बोला था गया था कि जो डिगल गौशाला है बैसठ गांव की, वहाँ पर हम बैठकर कांग्रेस की टिकट लाने की मांग रखेंगे और उस पर विचार विमर्श करेंगे। तो पंचायत का मेन उद्देश्य ये था कि भाई अगर कोई कार्यकर्ता 27 साल अपनी ज़िंदगी के किसी पार्टी को दे रहा है तो उसको हक मिलना चाहिए। तो ये पहली पंचायत का मेन उद्देश्य ये था।
आपने सत्ताईस साल बताया, तो लगातार कहीं ना कहीं रघुवीर कादियान भी वो इस कहूँ पहले चौटाला पार्टी में हुआ करते थे एक ज़माने में, उसके बाद कांग्रेस पार्टी से लगातार उससे जुड़े हुए हैं।
मैं तो लंदन में रहता हूँ, आप लोग पत्रकारिता करते हो या ग्रामीण अंचल में करते हो, बेरी में करते हो, डिगल में करते हो और हलके के हर गांव में आप लोग जाते हो। जो मुझे आज तक की रिपोर्ट मिली है, जैसा मैंने अनुभव किया है, क्योंकि मैं हर तीन महीने, डेढ़ महीने, दो महीने में यहाँ आता हूँ और गांव में रहता हूँ। अब मैं पिछले कुछ समय से गांव में ही हूँ। देखिए, रघबीर साहब से किसी की पर्सनली निजी कोई बैरकसाई, दुश्मनी या द्वेष नहीं है, ये एक राजनीतिक है। उनकी उम्र हो चुकी है, अस्सी साल से वो ऊपर हो चुके हैं। अब ये देखो, अगर किसी बच्चे का जन्म हो, अब हमारे हरियाणा में ये होता है कि भाई बीस बाईस साल की उम्र के लड़के की शादी की जाती है और बीस बाईस साल की उम्र में लड़की की शादी हो जाती है तो वो रोज़गार के लायक होता है, उसकी उम्र होती है कि वो सरकारी नौकरी कर ले। मैं यहाँ मेरे गांव डीगल धानलान में ऐसे नौजवान साथियों को जानता था, अब वो नौजवान नहीं रहे हैं, वो अब पचास की उम्र क्रॉस कर चुके हैं। उन वो कभी से मैं उनको देखता आ रहा था कि भाई वो डॉक्टर रघुवीर सिंह कादियान के वर्कर रहे हैं, उन्होंने हमेशा कांग्रेस को वोट की, लेकिन वो आज तक सरकारी नौकरी से वंचित रहे। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि उनकी शादी जब मान लो पच्चीस साल पहले हुई थी, आज उनके बच्चे वो बीस बाईस साल के हो चुके हैं और वो भी उसी दौड़ में लगे हुए हैं। तो ये बेरी की मांग है और ये विकास की मांग है। हमें डॉक्टर रघुवीर साहब से कोई गिला शिकवा नहीं है। अगर उन्होंने विकास किया होता तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र सिंह हुड्डा को यहाँ बेरी हलके में आकर वोट मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जब भी बेरी विधानसभा का नामांकन होता है तो हुड्डा परिवार की मौजूदगी में होता है।
बिल्कुल जी।
होता है।
बिल्कुल
अगर उन चौधरी रघुवीर सिंह काद्यान का अगर अपना जनाधार है तो वो चुनाव अपने दम पर लड़े। और मैं आपके चैनल के माध्यम से उनसे एक अपील करना चाहता हूँ कि देखो डॉक्टर साहब, आपको शुभकामनाएं, अगर आप चुनावी मैदान में उतरे तो इस बार आप अपने दम पर चुनाव लड़कर दिखाए। डॉक्टर रघुवीर सिंह काद्यान के दम पर चुनाव लड़के लड़े, क्योंकि छह बार से वो विधायक रह चुके हैं, हरियाणा की राजनीति के भीष्म पितामह है। देखिए, भीष्म पितामह भी कौरवों में थे, अगर उनका नाम धर्म की लड़ाई में लिया जाता तो कौरवों में शामिल होते। तो ये मुझे नहीं पता उनको भीष्म पितामह का नाम किसने दिया और क्यों दिया, क्योंकि भीष्म पितामह को कभी भी अच्छाई का प्रतीक नहीं माना जाता।
जिस प्रकार इलेक्शन के टाइम पर भूपेंद्र हुड्डा या दीपेंद्र हुड्डा आ जाते हैं और रघुवीर काद्यान के सिर पे हाथ टिक के कह देते भाई यही टिकट आती है हमारा, बाकी कोई अजय अहलावत खड़ा हुआ है या उससे पिछले इलेक्शन की बात करें चतर सिंह खड़ा हुआ है, तो उनको जबकि वो हनुमान बता, एक हनुमान बताता था, एक अपने आप को उसका सेवक बताता है भूपेंद्र हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा का, लेकिन उनके सिर पे हाथ ना रख के डॉक्टर रघुवीर काद्यान की बार बार सिर पे हाथ भूपेंद्र और दीपेंद्र का हाथ होने का क्या कारण है?
देखिए, राजनीति एक ऐसी चीज़ है, हरियाणा और हिंदुस्तान की राजनीति आकाओं की राजनीति होती है। कभी कोई अपने आप को हनुमान बताता है, कभी कोई अपने आप को सेवक बताता है। मुझे याद है जब 2014 में कांग्रेस की बुरी हार हुई थी लोकसभा में और हरियाणा विधानसभा में, डॉक्टर रघुवीर सिंह काद्यान का एक वीडियो वायरल हुआ था। अगर आप यूट्यूब पर जाकर देखेंगे तो उन्होंने खुद हुड्डा साहब के खिलाफ ये लगाया था कि पार्टी सिर्फ बाप, बा, बाबू बेटा की पार्टी रह गई है, पावर का डिसेंट्रलाइजेशन हो ही नहीं रहा है, तो उसकी जिम्मेदारी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को लेनी चाहिए। अब मुझे ये समझ में नहीं आता, जब एक विधायक अपने आप को सेवक बोलता है और फिर अपने पार्टी आला कमान के साथ ऐसे बयानबाजी करता है और फिर हुड्डा परिवार उनके लिए वोट मांगता, ये सोचने का विषय है। ये बड़ा दुर्भाग्य है हरियाणा की राजनीति में, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि ये एक चुंबक की तरह काम कर दिया कि जिसको एक बारी गद्दी मिल गई वो चिपक गया, ठीक है, वो वहाँ से उठने का नाम ही नहीं लेता है। और ये मैं इसका जिम्मेदार मानता हूँ वोटर्स को, जो मतदाता है उसके हाथ इसके बटन में ना पूरी जान होती है, लेकिन मत बेरी का मतदाता मुझे ये समझ में नहीं आता किस उद्देश्य के साथ यहाँ के लोकल विधायक को चुनता है। अब बात करते हैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कि भाई वो मुख्यमंत्री बने, इसके लिए हमें ये सीट उनको देनी चाहिए। मुझे आप ये बताइए, कौन ऐसा बंदा है जो ये कहता है कि हमें यहाँ भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी मुख्यमंत्री नहीं चाहिए? लोकल आम जनमानस की यही बात है कि हमें चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा सीएम चाहिए, सबकी है। लेकिन ये भी तो कह रहे हैं साथ के साथ हमें डॉक्टर रघुवीर काद्यान नहीं चाहिए, फिर भी उनको वोट दिया जाता है, उनको टिकट मिलती है। तो इस बारी मुझे उम्मीद है कि बेरी की जनता सोच समझ कर, ये जो अंगूठा था ना, पहले अंगूठा छाप बोलते थे, अगर आप ऐसे ही अंगूठा लगाते रहोगे, किसी ऐसे विधायक को बनाते रहोगे जो किसी और के नाम पे चुनाता है, तो आप आज भी इस पढ़े लिखे दौर में इक्कीसवीं सदी में कहीं अंगूठे लगाने वाले ही रह जाओगे।